हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही यम्मी, बहुत ही चॉकलेटी choco filled cookies, जो कि काफ़ी ज़्यादा इजी और सिंपल स्टेप में बनने वाली है फ्रेंड्स। और कुकीज़ काफ़ी ज़्यादा एकदम क्रिस्पी बनेगी और इसे बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगा और बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये बनने वाली है। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए फटाफट आज की इस चॉकलेटी choco filled cookies को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो एक गैस पे एक पैन रखेंगे। उसमें यहाँ पे मैंने ये डार्क कंपाउंड चॉकलेट लिया है। आप चाहे तो इसके जगह पे कोई भी दूसरा मिल्क चॉकलेट ले सकते हैं या फिर आप डेयरी मिल्क भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये चॉकलेट 50 ग्राम लिया है। इसमें हम 2 चम्मच के बराबर पानी या फिर दूध डालेंगे। आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं और दूध भी। इसे इस तरह से मेल्ट कर लेना है। फ्लेम को यहाँ पे एकदम लो कर देना है फ्रेंड्स, और लो फ्लेम पे इसे मेल्ट कर लेना है। और ये बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाता है। देखिए पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है। अब हम चलिए नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने बटर लिया है फ्रेंड्स, तो आपको 50 से 100 ग्राम के करीब बटर लेना है। 50 ग्राम आप ले सकते हैं। अगर आपके पास बटर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे बटर की जगह पे घी यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आधा कप के बराबर पाउडर शुगर लेना है। चीनी को मैंने मिक्सचर में पीस लिया है। उसके बाद बटर और पाउडर शुगर दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे एक साथ, दोनों को अच्छे से मिलाएंगे तो एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो इस तरह से हमें मिक्स करना है। आपके पास अगर विस्कर है तो विस्कर से करें, अगर विस्कर नहीं है फ्रेंड्स तो आप यहाँ पे चम्मच का भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने स्मूथ कर लिया है, अच्छे से मिक्स करके। उसके बाद यहाँ पे मैंने आटा लिया है फ्रेंड्स, 1 कप के बराबर। आप आटा या फिर मैदा दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 1 से 2 चम्मच कोको पाउडर। मैंने यहाँ पे 1.5 चम्मच डाला है कोको पाउडर। उसके बाद इसे अच्छे से सभी को हाथ की हेल्प से इसे अच्छे से मिला लेते हैं। पहले मैं चम्मच से मिक्स कर लेती हूँ और सभी को बढ़िया से मिक्स करना है। जो बटर है और आटा वगैरह है वो सारा अच्छे से मिक्स हो जाए एक साथ। वैसे इसका डो बनाना हमें, तो कुकीज़ के लिए जो डो बनाते हैं उस तरह से हमें इसका डो बना लेना है। तो अच्छे से हाथ के हेल्प से इसका डो बना लेंगे। पहले तो सभी को अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे, तो इसका बाइंडिंग सा होने लगेगा। मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से बाइंडिंग इसका होने लगेगा, तो आप समझ जाए इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। इसमें आप 2 चम्मच दूध भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको दूध बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बस 2 चम्मच ही डालें, वरना कुकीज़ क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बहुत ही अच्छे से इसका डो बन गया इस तरह से। डो बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं है। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने जो चॉकलेट मेल्ट करके रखा था, जो चॉकलेट को मैंने मेल्ट करके इस कटोरी में रख दिया था, थोड़ी देर के बाद इस तरह से ये जम जाता है, थोड़ा सा टाइट हो जाता है। उसके बाद इस तरह से चॉकलेट का बॉल बना लेना है। तो इस तरह से छोटे छोटे बॉल बना लेंगे हम, चॉकलेट बॉल इस तरह से हाथ पे लेके।
और इसके बाद ये मैंने सभी का बॉल बना लिया है। उसके बाद जो cookies का डो बनाया उसे हम थोड़ा सा लेंगे हाथ पे और इसका इस तरह से cookies के शेप के हमें बना लेना है। इस थोड़ा सा इस तरह से अंगूठे से अंदर की तरफ प्रेस करते हुए इस तरह से बनाएंगे। और यहाँ पे हम डाल देंगे चॉकलेट बॉल को, इसे कवर कर देंगे इस तरह से। और कवर करके अच्छे से इसका cookies का शेप का बना लेना है। और ये हमारा एक बन गया है। इसी तरह से सभी को हम बना लेंगे फ्रेंड्स। इस तरह से हमें सभी को cookies को रेडी कर लेना है बना के। तो ये हमारा एक बन गया है। तो सेम प्रोसेस से मैंने यहाँ पे सभी को बना लिया है। उसके बाद इस तरह से हमें प्लेट लेना है स्टील का, उसके अंदर हम butter paper डाल देंगे। उसके बाद हम इसे इस तरह से दूर दूर पर रखेंगे cookies को बेक होने के लिए। चलिए अब हम इसे बेक होने के लिए रखते हैं। तो इस तरह से आप ध्यान रखें कि दूर दूर पे रखना आपको, क्योंकि cookies बेक होने के बाद फूलती है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले तो कढ़ाई में आज हम इसे बेक करने वाले हैं, तो इसमें नमक डाल के सबसे पहले फैला लेंगे अच्छे से। नमक डालने से ये oven का काम करता है, तो इसमें नमक डाल के फैला लेंगे। उसके बाद इसके अंदर हम स्टैंड रख देंगे इस तरह का। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है फ्रेंड्स तो आप यहाँ पे प्लेट को उल्टा करके रख सकते हैं। उसके बाद हम इसे cookies को बेक होने के लिए इसके अंदर रख देते हैं और इसे कवर कर देंगे। अच्छे से कवर करना है फ्रेंड्स, ताकि कहीं से भी स्टीम बाहर नहीं निकलना चाहिए। और इसे मीडियम फ्लेम पे 20 मिनट के लिए बेक करेंगे। 20 से 25 मिनट के लिए हमें इसे मीडियम फ्लेम पे बेक करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, टोटल 25 मिनट हो गया है। और जब cookies गर्म रहता है तो ये थोड़ा सा गीला टाइप का लगता है, तो आप ऐसे ना समझे कि ये कच्चा है, वो उस समय बेक हो चुका होता है, लेकिन वो गर्म होने के कारण गीला होता है। जैसे आप उसे ठंडा कर लेंगे, रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा, तो वो क्रिस्पी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने cookies को ठंडा कर लिया, रूम टेम्परेचर पे आ गया है और ये काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है हमारी cookies. मैं आपको दिखाती हूँ। इसके अंदर चॉकलेट फिल्ड है तो काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी लगेगा। तो आप भी इसे घर पे बना के ट्राई कीजिए, ये बच्चों को बहुत पसंद आएगा। और अगर आप मेरे channel पे नए हैं फ्रेंड्स तो channel को SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.